आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gmstudy में। आज के video में हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रश्नावली तीन दशमलव दो का प्रश्न संख्या तीसरा। प्रश्न है अनुपातों ए वन बटा ए टू कॉमा बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म संगत है या फिर असंगत। प्रश्न में नीचे समीकरण दिया हुआ है टू एक्स माइनस थ्री वाई बराबर एट और फोर एक्स माइनस सिक्स वाई बराबर नाइन। यानी ये समीकरण को हमको क्या करना है, ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू निकाल लेना है। निकालने के बाद हमको ज्ञात करना है कि इस समीकरण के द्वारा जो निरूपित रेखाएं हैं वह संगत होगी या फिर असंगत होगी। तो चलिए प्रश्न को हल करके हम समझते हैं कि यहाँ पर क्या होगा। बहुत सिंपल तरीके से, सिंपल भाषा में आपको समझाएंगे, तो video को आखिरी तक देखिएगा। यदि आपको video पसंद आता है तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। तो चलिए प्रश्न को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हल लिखेंगे। हल लिखने के बाद क्या लिखेंगे यहाँ पर, पहला समीकरण वह क्या है, टू एक्स माइनस थ्री वाई बराबर एट। इसको क्या करेंगे, समीकरण वन मानेंगे। ये गलती नहीं कीजिएगा, समीकरण वन नहीं मानना है तुरंत। क्या करना है, थोड़ा सा चेंज करना है, थोड़ा सा यहाँ लिख देना है two x minus three y, ये एट को बराबर के इधर कर देंगे तो ये प्लस से माइनस में हो जाएगा और बराबर के इधर कुछ नहीं बचा तो जीरो लिख देना है। अब लिखना है समीकरण वन, ठीक है, क्यों किए वो अभी समझ में आ जाएगा। इसके अगले स्टेप में क्या करना होगा, लिखना होगा समीकरण वन को a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो से तुलना करने पर, ठीक है, यानी हम इसको इसके जो मानक रूप होते हैं, यानी द्विघात समीकरण का जो मानक रूप होता है, रैखिक समीकरण का दो चर वाले का जो मानक रूप होता है वह इस रूप में होता है। तो ये समीकरण वन का है, इसीलिए हम ए वन, बी वन और सी वन लिख दिए। इससे हम लोग कंपेयर करेंगे, तुलना करेंगे और ए वन, ए वन का मान निकालेंगे, उसके बाद बी वन का मान निकालेंगे और सी वन का मान निकालेंगे। कैसे निकालेंगे देखिए ध्यान से। एक्स का गुणांक ए वन है तो यहाँ पर एक्स का गुणांक टू है, तो हम यहाँ लिख देंगे ए वन बराबर टू। बी वन क्या है, वाई का गुणांक, तो वाई का गुणांक यहाँ पर क्या है, माइनस थ्री, तो हम लोग क्या लिख देंगे, माइनस थ्री। इसी प्रकार सी वन क्या है, सी वन यहाँ पर अकेला है, इसमें कोई भी एक्स वाई नहीं है, यानी यहाँ पर सी वन एक वास्तविक संख्या होगा। यहाँ पर देखिए माइनस एट, इसीलिए ना क्योंकि ये बराबर के इधर में है, तो यहाँ पर बराबर के इधर इसीलिए एट को किए ताकि मेरा सी मिल जाए, तो सी वन क्या है, माइनस एट। इस प्रकार हम लोग क्या करेंगे, अगले समीकरण की ओर बढ़ेंगे। वह क्या है, फोर एक्स माइनस सिक्स वाई बराबर नाइन। इसके बाद फिर लिखेंगे four x minus six y minus nine, क्योंकि ये नाइन इधर है तो हम इधर करेंगे तो ये माइनस में हो जाएगा, तो बराबर जीरो। इसको हम लोग समीकरण नंबर दो लिख देंगे। लिखने के बाद सेम कार्यक्रम यहाँ पर जो किए हैं, लिखे हैं, उसको भी यहाँ पर करेंगे, यानी समीकरण दो को A two x plus b two y plus c two बराबर ज़ीरो से तुलना करने पर, ठीक है। यहाँ पर a one b one c one लिखे क्योंकि ये समीकरण वन का मानक रूप है। यहाँ पर a two b two c two लिख रहे हैं क्योंकि ये समीकरण दो का मानक रूप है। तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर ए टू का मान निकाल चुके हैं, क्या है वह एक्स का गुणांक यानी फोर। इसी तरह बी टू का मान निकालेंगे तो वह वाई का गुणांक माइनस सिक्स। फिर सी टू का गुणांक जो संख्या वाला पद है यानी माइनस नाइन। अब हम मेरा क्या हो गया, यहाँ पर a one b one c one और a two b two c two निकल चुका है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, प्रश्न के अनुसार ये वाला मान निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे ए वन बटा ए टू बराबर ए वन का मान देखिए टू है और ए टू का मान फोर है, यानी लिख सकते हैं दो बटे चार। इसको काटेंगे दो एकम दो, दो दूनी चार, यानी वन बटा टू। इसी प्रकार हम लोग क्या करेंगे, बी वन बटा बी टू निकालेंगे। बी वन का मान क्या है, तो बी वन का मान है माइनस थ्री और बी टू का मान है माइनस सिक्स। माइनस थ्री बटा माइनस सिक्स, यहाँ से माइनस माइनस कटा, इसको काटेंगे एक बार में और ये दो बार में तीन से, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, यानी ये भी वन बाय टू। तीसरे नंबर पर क्या निकालेंगे, सी वन बटा सी टू। सी वन का मान माइनस एट, तो यहाँ लिख देंगे माइनस एट बटा ये माइनस नाइन है यहाँ पर सी टू, यहाँ से ये कटा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, लेकिन ये दोनों नहीं कटेगा, तो इसी को वैसे ही लिख देना है एट बाई नाइन। लिखने के बाद देखिए यहाँ पर
तीनों अनुपातों को निकालने के बाद चेक करेंगे कि यहाँ पर कौन अनुपात किसके इक्वल में है या फिर इक्वल नहीं है, यानी बराबर है कि नहीं है। तो यहाँ पर नजर आ रहा है ए वन बटा ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू के, क्योंकि दोनों वन बाय टू है, लेकिन सी वन बटा सी टू के बराबर नहीं है। तो यहाँ पर लिखेंगे चूंकि ए वन बटा A two is equal to B one बटा B two but is equal to not C one बटा सी टू, यानी ये दोनों तो बराबर है लेकिन ये तीसरा बराबर नहीं है। तो इसलिए डायरेक्ट लिखेंगे कि रेखाएं क्या होगी, समांतर होगी, रेखाएं समांतर होगी। यानी समांतर कहने का मतलब एक रेखा ऐसे जाएगा तो एक रेखा इसके समांतर में जाएगा। तो बताइए क्या ये दोनों साथ में टच है, साथ में है? जी नहीं, ये एक दूसरे के अलग अलग में है, यानी यहाँ पर ये साथ में नहीं है तो इसको कर देंगे असंगत, क्योंकि असंगत का मतलब ही होता है साथ में नहीं रहना। तो इस तरीके से हम इस प्रश्न को बना सकते हैं आसान तरीके से।